शाम दो दिन के बंगाल दौरे पर जा रही हैं। बंगाल में अगले साल चुनाब हैं और इस लिहाज से अमिर शाह के दौरे को बेहत एहम माना जा रहा है। पिशले दुनों जेपी नड़ा के दौरे पर होई हमले के बाद भी सबकी नजर अमिट शाह के दौरे पर हैं अमिट शाह देरात कोलकाता पहुंचेंगे कल ग्री मंत्री का दो मंदिरों में पूजा और एक किसान के घर दोपहर का खाना खाने का कारिकरम है इसके अलाबा अमिट शाह शानिवार को विश्व भारती के कारिकरम में हिस्सा लेंगे साथी एक रोड शो भी करेंगे जेपी नड़ा पर होई हमले को देखते हुए ग्री मंत्री की सुरक्षा के खास इंतजाम किये गए हैं पिशले हफ़ते बंगाल में जेपी नड़ा की काफिले पर होई हमले के बाद ग्री मंत्री अमिट शाह के दोरे के लिए सुरक्षा एजिंसियों ने पुख्ता तैयारी की रणीती बनाई है निउस 18 के अमिट पांडे की रिपोर्ट है कि ग्री मंत्री अमिट शाह की क्लोज प्रोटेक्शन टीम यानि उनके करीबी रहने वाले सुरक्षा कर्मी और आउटर प्रोटेक्शन टीम यानि उनसे तैद दूरी पर सुरक्षा घेरा बनाने वाले टीम में जवानों की किया जाएगा इसके अलावाद जंसभा और रोट्चों की जगाव पर सुरक्षा एजंसियां पहले से रेकी भी करेंगी और सुरक्षा वेवस्था की रिहर्सर भी करेंगी सूत्रों के मताविक राज्जिकी पुलिस को भी कारिक्रम की जगों पर कानून वेवस्था को दुर तो वहीं दूसरी और बीजेपी के दिगजों ने अलग-अलग शहरों में कृशी सुधार कानून के समर्थन में सम्मेलन करना जारी रखा लखनव में यूपी के गन्ना मंतरी सुरेश राणा ने सरकार की बात किसानों तक पहुँचाने का जिम्मा संभाला वहां हुए कारिकरम में बड़ी तादाद में किसान भी शामिल हुए जिनोंने केंद्र के कृशी सुधार कानूनों का खुल कर साथ दिया वहीं दिल्ली के पास नॉयडा के दादरी में हुए बीजेपी के कारिकरम में भी कई किसान पहुँचे जिरोंने बिल पर सरकार का साथ देने की बात तो की ही साथी किसान संगठनों के आंदोलन पर भी सवाल उठा दिया पार्टी की इस मोहिम में शामिल होने के लिए केंदरिये कृशी राज्यमंत्री भी गुजरात के राजकोट पहुँचे जहां उन्होंने दो टूक कहा कि बिल वापस लेने का तो प्रशन ही नहीं उठता दिल्ली की सीमा पर हो रहे आंदोलन में ज्यादतर पंजाब के किसान संगठन शामिल है इसके अलाबा हर्याना और पश्चमी उत्तरप्रदेश के कुछ संगठन भी इसका हिस्सा है लेकिन देश के बहुत सारे किसान ऐसे भी हैं जिने कृषी सुधार कानून में कोई कमी नहीं दिखती बीजेपी के सम्मेलन में किसानों का वही तपका शामिल हुआ पश्चमंगाल के आसनसोर में नगर निगम के दफ्तर के पास एक चलती कार अचानक आग की गोले में तब्दीर हो गई बताग्या कि तेज रफ्तार में गाड़ी चलाते वक्त अचानक इंजिन में आग लगी जिसने कुछी दिर में पूरी कार को अपनी चपेट में ले लिया बीज सड़क पर कार से उठती आग की उची उची लप्टो को देखकर वहां से गुजर रहे लोगों की धड़कने कुछ देर के लिए थमसी गई वह लोग घबरा गए और वहां अफ्रा तप्री मच गई इस खटना की जानकारी मिलने के बाद दमकल कर्मी वहां पहुंचे और कार में लगी आग को बुझाने की काम में जुट गए लेकिन पाने की तेजधार मारने के बावजूद इंजिन में लगी आग शान्त होने का नाम नहीं लेती दिखी हाला कि दमकल कर्मी उन्हें कुछ देर की मेहनत के बाद आग को बुझा दिया गनीमत ये भी रही कि किसी की जान को इस खटना में